हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब जानते हैं, लॉकडाउन चल रहा है और घर से बाहर निकलना ठीक नहीं है, इसलिए मैं घर पर ही अवेलेबल सामग्री से आज वेज बिरयानी बनाऊंगी। इस बिरयानी को खाकर आप हैदराबादी बिरयानी हो या लखनवी बिरयानी, सब बिरयानी भूल जाओगे, क्योंकि आज मैं बनाने जा रही हूँ Pukht Soya Chunks Paneer Dum Biryani. तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी।
सबसे पहले राइस को आधे घंटे के लिए भिगो कर रख दें। Soya Chunks में आधा टीस्पून नमक डालकर गुनगुने पानी में भिगो कर रख दें। ये 15 से 20 Saffron Strands को आधे कप गुनगुने दूध में डालकर रख दिया है। बड़े Sliced Onions को 4 बड़े चम्मच ऑयल डालकर पैन में फ्राई कर लो। जब तक प्याज फ्राई होते हैं, आप कुकर में 1 लीटर पानी लें। उसमें 1 बड़ी इलायची, 3 हरी इलायची, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा, 3 लौंग, 15 काली मिर्च, 2 तेज़पत्ता और 1 छोटा चम्मच नमक डालकर इसे 70% पका लें। अनियन फ्राई हो चुके हैं, उसे एक बाउल में निकाल लें। अब उसी पैन में अपने काजुओं को भी फ्राई कर लें। काजू के बाद पनीर को अच्छे से फ्राई कर लें और फिर अपने हाफ बॉयल्ड आलू को भी उसी ऑयल में फ्राई कर लें। फिर बचे हुए तेल में अपने बॉयल्ड पीस को भी फ्राई कर लें। परसेंट पक चुके हैं, इसे आप छलनी में छानकर साइड में रख दें। अब हम ग्रेवी बनाने के लिए 1 टीस्पून ऑयल लेंगे, उसमें 1 टीस्पून जीरा डाल दें, 2 तेज़पत्ता डाल दें, 1 टुकड़ा दालचीनी का डाल दें, 3 हरी इलायची डाल दें, 3 ही लौंग डाल दें और अब 1 टुकड़ा रफली चॉप किया हुआ अदरक का डाल दें, 10 क्रश की हुई लहसुन की कलियां डाल दें और 2 बड़े Sliced Onions डाल दें और अब हम 3 बड़े चॉप टमाटर डाल दें। अंत में 10-12 टुकड़े काजू के डालकर 1 कप पानी डालकर इसे 10 मिनट के लिए ढक्कन लगाकर पका लें और ठंडा होने पर इसकी प्योरी बनाकर रख लें। वेजिटेबल्स को रेडी करने के लिए पैन में प्योरी डाल दें और अब उसमें 1 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें, 1 छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल दें और 1 छोटा चम्मच बिरयानी मसाला डाल दें, 1 छोटा चम्मच नमक डाल दें और 1 छोटा चम्मच देगी मिर्च डाल दें। अब इसको अच्छे से मिला दें और इसमें अब मटर डाल दें, फिर आलू डाल दें, हमारे Soya Chunks डाल दें और अंत में पनीर डालकर इसे अच्छे से मिला लें। अब इसमें आधा कप पानी डालकर इसे ढक्कन लगाकर पका लें। गैस बंद करके इसके ठंडा होने पर एक छोटी कटोरी कर्ड डाल दें और आधे कटोरी फ्रेश क्रीम डालकर इसे अच्छे से मिला दें।
इसे फिर से कम आंच पर दो मिनट के लिए पकाएं और कसूरी मेथी डालकर गैस बंद कर दें। अब हम लेयरिंग करेंगे। उसके लिए एक हांडी लें और उसमें एक बड़ा चम्मच देसी घी का डाल दें। फिर अपनी बनी हुई वेजिटेबल्स की एक लेयर लगा दें। उसके ऊपर अपने बने हुए राइस की लेयर लगा दें। राइस को अच्छे से बिछा दें और उसके ऊपर फ्राइड अनियन बिछा दें। उसके ऊपर फ्रेश पुदीने के पत्ते फैला दें। फिर सेफ्रॉन की कुछ बूंदें दूध में मिलाई हुई डाल दें और फिर अपने काजू उसके ऊपर फैला दें। फिर से अपनी दूसरी लेयर वेजिटेबल की लगा दें। इसी तरह आप अपनी पूरी वेजिटेबल्स की लेयर और राइस की लेयर लगा दें। आप सबसे ऊपर राइस की लेयर लगाएंगे, उसके ऊपर एक बड़ा चम्मच देसी घी का लगा दें और फिर से अपने अनियन फैला दें और फिर फ्रेश पुदीने के पत्ते लगा दें, काजू को फैला दें और सेफ्रन की कुछ बूंदें डाल दें। हो सके तो कुछ केवड़ा या रोज़ एसेंस की भी बूंदें डाल दें। अब हम इसे दम लगाकर पकाएंगे। उसके लिए हांडी पर आटे की एक लेयर लगा दें और उसे अच्छे से बंद करके कम आंच पर 10 मिनट के लिए पका लें। इसे खोल कर देखते हैं। वाओ, क्या मसालों की खुशबू आ रही है। देखने में ही बहुत अच्छा लग रहा है। और अंत में अब इसमें स्मोकी फ्लेवर दे दें और इसे दो मिनट ढक कर रख दें। दो मिनट बाद आपकी बिरयानी सर्व करने के लिए रेडी है। इसे साइड से सभी लेयर्स को लेते हुए बिरयानी को अपनी प्लेट में सजाएं ताकि आपकी पूरी वेजिटेबल्स की लेयर आपको मिल सके। और उसके फ्राइड अनियन और फ्रेश मिंट लीव्स से गार्निश करें। आप इसे प्याज टमाटर के रायते के साथ या फिर किसी भी करी के साथ खा सकते हैं।
Hi friends, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और कमेंट करना ना भूलें। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.